चलिए आज बनाते हैं इस सीज़न की सबसे फेवरेट रेसिपी। तो ये है Aamras और फूली फूली पूड़ियाँ, जो खाने में भी टेस्टी और बनाने में भी आसान। तो चलिए इस सुपर टेस्टी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज मैं Aamras बनाने जा रही हूँ तो इसके लिए मैंने दो मैंगो लिए हैं। तो इसे मैं अच्छी तरीके से पानी से धो लूँगी। धोने के बाद ना इसे इस तरीके से मल कर धोएँगे ताकि जो आम के थोड़े से ऊपर से चिपचिपा रहता है ना वो अच्छी तरीके से धुल जाए। तो इस तरीके से सारे आम को मैं धो लूँगी। प्लेट में निकालने के बाद चक्कू से इस तरीके के आगे वाला सिरा है ना इसे काट देंगे। इससे और आम के स्लाइसेस कुछ इस तरीके से काटेंगे ना तो हमारे पल्स बिल्कुल अच्छी तरीके से कट जाएगा और वो एक भी पार्ट ना ख़राब नहीं होगा। और Aamras तो खाना सभी को पसंद है। मेरे हस्बैंड काफ़ी दिनों से कह रहे थे Aamras बनाने के लिए, पर काफ़ी दिनों से मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी तो मैं नहीं बना पा रही थी। पर आज सोचा चलिए आज बना देते तो कुछ अच्छा महसूस हो रहा था। तो तो इस तरीके से नाइफ़ से काटने से ना सारे Aamras के पल्प्स ना आसानी से निकल जाएँगे और कोई भी पार्ट हमारा ना वेस्ट नहीं होगा। इसी तरीके से सारे मैंगो के इस तरीके से मैं निकाल लूँगी। देखिए कुछ हिस्सा ख़राब भी नहीं हुआ और बिल्कुल एकदम आसानी से अच्छी तरीके से निकल भी गए। तो सारे आम इस तरीके से निकल जाएँगे ना तो इसी तरीके से सभी आम के रस को पल्प्स को हम निकाल लेंगे, जिससे ये बहुत आसानी से निकल भी जाएगा और टाइम भी नहीं लगेगा और बहुत इंस्टेंट तरीके से निकल भी जाता है। और देखिए कुछ हिस्सा ख़राब भी नहीं हुआ। मिक्सी जार लेंगे, पल्प्स डालेंगे और चीनी डालेंगे और एक इलायची डालेंगे। इस Aamras का टेस्ट बहुत अच्छा आता है और केसर के कुछ, कुछ दाने डाल देते हैं। थोड़ा सा दूध डालकर इसका स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। देखिए इसी बाउल में सभी पेस्ट को मैं निकाल लूँगी और थोड़ा सा पानी डाल के जो मिक्सी जार में एक्स्ट्रा पैटर्न बचा हुआ ना उसे भी मैं निकाल लूँगी। और इसे अच्छी तरीके से स्मूथ होने तक तब तक मिलाते रहेंगे जब तक ये पानी के थोड़ा सा जो हमने ऊपर से ऐड किया है ना वो अच्छी तरीके से तरीके से ना मिल जाए। तो देखिए बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है और ये अच्छी तरीके से मिल भी चुका है। ऊपर से थोड़े से हम डाल देते हैं केसर के धागे और ये मैंने पिस्ता डाल दे रही हूँ थोड़ा सा डिलीशियस रूप लेने के लिए। देखिए कितना सुपर टेस्टी Aamras तैयार है। अब आटे की स्टफिंग तैयार करते हैं। तो इस मेजरमेंट से दो कटोरी आटा लिया, थोड़े से मैंने अजवाइन लिए। इससे ना हम पूड़ी का जो फ्लेवर है ना बहुत ही अच्छा आता है। क्रश करके डालेंगे ताकि ये अच्छी तरीके से इसका फ्लेवर आए।
टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और एक स्पून तेल डालकर इसे अच्छी तरीके से मिलाएँगे जब तक ये अच्छी तरीके से ना मिल जाए। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ना इस तरीके से इसका पूरा परफेक्ट डो तैयार कर लेंगे। इस तरीके से आप पूड़ी बनाएँगे ना तो एक भी पूड़ी आपकी बिना फूले नहीं रहेगी और पूड़ी बिल्कुल स्मूथ, काफ़ी टाइम बाद भी आप खाएँगे ना, एक दो घंटे बाद भी, तो पूड़ी बिल्कुल सॉफ्ट बनी रहेगी। तो इस तरीके से देखिए आटा मैंने मल लिया है। तो आटा मलने के बाद ना मैं इसे 15 से 20 मिनट तक ढककर छोड़ दे रही हूँ ताकि आटा ना हमारा अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए। जब 15 से 20 मिनट बाद देखिए आटा बिल्कुल सॉफ्ट हो गया तो फिर से मैं इसे मिला दे रही हूँ ताकि अच्छी तरीके से मिल जाए। इसे तब तक मिलाएंगे जब तक हमारे आटा बिल्कुल सॉफ्ट ना हो जाए। देखिए मैं इसके आधे पेड़े को कुछ इस तरीके से मैं निकाल ले रही हूँ ना, तो इससे पूड़ियाँ हमारे जो पेड़े हैं ना वो बहुत आसानी से बन भी जाते हैं और जल्दी बन जाते हैं, टाइम भी नहीं लगता। देखिए इस तरीके से नाइफ से एक बराबर परफेक्ट मेजरमेंट से सारे पूड़ियों का शेप एक हो जाता है और ये इसी तरीके से फटाफट डो भी हमारा तैयार हो जाता है। देखिए एक ही पल में मैंने एक ही साथ कितने सारे डो भी बना लिए। तो अब पूड़ी बनाने की तैयारी करते हैं तो थोड़ा सा तेल लेके ना, और तेल गर्म होने के लिए मैंने रख दिया था, तो थोड़ा सा तेल लेके ना इसे बिल्कुल गोल एकदम शेप में देंगे और एक एक करके सारी पूड़ियों को मैं इसी तरीके से तैयार कर लूँगी। जब भी पूड़ी बनाती हूँ ना तो मैं इकट्ठे काफ़ी सारी पूड़ियाँ बेल के रख लेती हूँ ताकि जब तेल अच्छी तरीके से गर्म हो जाए ना तो पूड़ियाँ हमारी बिल्कुल परफेक्ट और फूली फूली सिके। तो इस तरीके से देखें मैंने सारी पूड़ियों को एक अच्छे ही बेल लिया है। टाइम भी नहीं लग रहा और सेकने में भी ना टाइम नहीं लगा। गर्मी का मौसम है तो किचन में इतनी गर्मी हो जाती है कि मन नहीं करता। तो इस तरीके से आप ना इकट्ठे ही पूड़ियाँ बना लीजिए और तेल गर्म हो गया तो देखिए फटाफट इस तरीके से आप, पर इस बात का ध्यान रखें कि जब भी पूड़ियाँ तलें ना तो तेल अच्छा खासा गर्म होना चाहिए। ठंडा होगा तो पूड़ियाँ हमारी फूलेगी नहीं और सारा तेल पी जाएंगी। तो इस तरीके से देखिए पूड़ी हमारी परफेक्ट बनकर तैयार हो गई। इसी तरीके से मैं आपको दूसरी भी दिखा रही हूँ, वो भी देखिए कितनी आसानी से पूड़ियाँ तैयार हो गई। इस तरीके से आप सारी पूड़ियों को एक एक करके फुलाएंगे ना तो वो फूलेंगी भी और काफ़ी टाइम तक आप जैसे दो तीन घंटे बाद भी पूड़ियाँ खाते हैं ना तो बिल्कुल सॉफ्ट रहेंगी। तो इसी तरीके से देखिए मैं सारी पूड़ियाँ फुलाती भी जा रही हूँ। देखिए एक भी पूड़ी मेरी बिना फूले नहीं रह गई है। इसी तरीके से सारी पूड़ियों को मैंने तैयार कर इस तरीके से पूड़ियाँ बनाने में काफ़ी जल्दी ही पूड़ियाँ हमारी बिल भी जाती हैं, सिक भी जाती है, टाइम भी नहीं लगता और हम गर्मियों में आसानी से बना सकते हैं। तो Aamras भी तैयार है और पूड़ी भी तैयार है। देखिए जब प्लेट में इसको डाल रहे कितनी डिलीशियस देखने में लग रही है और देखते ही मुंह में पानी आ जाएगा। इस season की मेरी सबसे पहली ये Aamras पूड़ी है जो खाने में भी टेस्टी है और बनाने में। जब मेरे हस्बैंड काफ़ी दिन से पूछ भी रहे थे कि बनाई आज Aamras, तो आज ये सुनेंगे ना कि Aamras और पूड़ी बनी है तो पहले ही खुश हो जाएंगे। मेरी वीडियो में जो जो भी मैं लंच ब्लॉग आपके साथ लेकर आती हूँ आपको पसंद आती है या नहीं, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.